मैं डाक्टर आर्पी सिंग आपका अपने यूट्यूग चैनल डाक्टर आगो आरवदा सक्ती में स्वागत करता हूँ हाई कोलिस्ट्राल लीबर में बनने वाले एक चिपशिपा पदार्थ है जो कि सरीर के शमाने कारी के लिए जरूरी होता है ये कोशिकाओं और उत्तकों को संगठित बनाए रखने, हार्मोन का उत्पादन करने और नसों के उत्तकों को सुरच्छा प्रदान करने में मौत्वण भूमिका निभाता है हलाकि कोलेस्टराल सरीर में बनने के अलावा पसों से प्राप्ट चीजों जैसे की अंडे की जर्ती चीज और मीट से भी बनता है कोलेस्टराल को दो भागों में वर्गिगित किया गया है गुड कोलेस्टराल और बैड कोलेस्टराल HDL, सरीर से अतिरिक्त कोलिस्टराल को बाहर निकालने में आम भूमिका निभाता है जबकि LDL के कान धमनियों की दिवारों में प्लेक जमने लगता है High cholesterol label के कारण कोरोनरी धमरी के रोग, stroke, कैरोटीन धमनी रोग, cardiac, ischemic और peripheral धमनी रोग जैसी बीमारियां हो सकती है जीवन सैली से संबंदित गलत आत्तों जैसे की धुम्रपान, जंक, फूड, तले और संसाधित खाद्यपदार्त जिनके कारण उत्तकों में वसा का जमाव बढ़ने लगता है कुछ लोग अनुवानसिक रूप से उच्छ कोलिस्टराल के सिकार होते है स्वस्त जीवन सैली के अलावा अयरुबेद की विभिन जड़ी बूटियों जैसे की आवला, हरिद्रा, रसोनम, तील, जोव, पुनर्वा और हर्बल मिश्रों में कैसोर, गुगुल और त्रिफला का इस्तमाल किया जाता है जो विशेश तोर पर हाई कोलिस्टराल, हाई बलड कोलिस्टराल लेबल पर असर करते हैं, सथा हार्मोन संतुलन को ठीक करते हैं आयरुबेद के अनुसार खराब जीवन सैली और तनाव के कारण फैट बढ़ने लगता है और सरीर में अमा की इस्तिती उत्पन होने लगती है, जिसकी वज़ा से सीरम कोलिस्टराल का अस्तर काफी बढ़ जाता है सरीर की नाडियों में और शमाने वसा के संचारम से लिंप में फैट जमने लगता है, परड़ाम स्वरूप दोस और धातु भी खराब होने लगते हैं जिससे कोलिस्टराल बढ़ जाता है, चैपचय की धीमी गती होने के संबंध कफ दोस से होता है इसे भी हाई कोलिस्टराल का कारक माना जाता है, इसके बाद हाई कोलिस्टराल धमनी परतिछा यानि धमनियों का मोटा होना की समस्या पैदा होने लगती हैं और फिर से कई रोगों के कारण बनते हैं आयुर्बेद में कुलिस्ट्राल के इलाज के लिए अगनी यानि पाचन अगनी को बढ़ाने और पंच कर्म थेर्पियों विसेस हरबल आउस्दियों से सरीर की नाड़ियों को साफ किया जाता है आयुर्बेदिक इलाज में पहला है बिरेचन कर्म ये एक सुद्धिक राण चिकित्सा है जिसमें जड़ी बूटियों या औस्दिय काड़े के प्रियोग से विसाक्त पदार्तों या खराप पित दोश को सरीर से बाहर निकाला जाता है बिरेचन से पहले ब्यक्ति को फैटी पदार्तों गुल्म पुट्टी स्थोस खाद्य पदार्त या मीट का सूप दिया जाता है इसके अगले दिन मल के जरिये आतों से अमा को बाहर निकाला जाता है इस चिकित्सा में सरीर की सभी नाडियों से दूसी दोस को मल के जरिये बाहर निकाला जाता है इस प्रकार वात पित और कफ दोस के खराब होने के लच्णों में कमी आती है इससे कोलिस्टराल ट्राइगलिस्टराल राइड में गिरावट आती है और HDL बढ़ता है पाचन बहतर होता है और बिमारी के लच्णों से राहत मिलती है जिससे सरीर में हलकापन महसूस होता है सरीर को मजबूती मिलती है अगला है बस्ती कर्म बस्ती कर्म में इनीमा के रूप में औस्धिय तेल या काड़ा दिया जाता है इस से पहले हलके हाथों से मालिस और सिकाई की जाती है बस्ती कोलेन के कारे को ठीक और अंगोयों मुत्तकों में के पुना निर्मान में मदद करती है ये चिकित्सा वात रोगों के साथ साथ हाई कोलेस्टराल के इलाज में भी असरकारी है इस सीरम कुलिस्टराल लेबल में उचित गिरावट आती है हाई कुलिस्टराल की इलाज में विशेस तोर पर कला बस्ती का इस्तमाल किया जाता है इस चिकित्सा में एक ब्यक्ति को कुलजोल एनिमा दिये जाते हैं इसमें से 6 एनिमा काड़े और बागी के 10 एनिमा तेल से बने होते हैं। हाई कोलिस्टाल की आयरुबेदिक दवा जड़ी बूटियों में पहला है अमलकी। अमलकी में बिटामिन C प्रचूर मातरा में होता है और ये एंटी ऑक्सिडेंट गुणों के लिए प्रसिद्ध है। प्रमुक तोर पर आउले का इस्तेमाल परिसंचरन पाचक और उस सरजन प्रणालियों से संबंदित रोगों के इलाज के लिए किया जाता है। शंकुचन ब्लीडिंग रोकने चे रेचक और पोशक सक्ति वर्धक के रूप में कारे करता है। हरिद्रा में विभिन सक्रिय अवयों मौझूद होते हैं जो कि सरीर से अत्तरी कोलिस्ट्राल लेबल को गटाने में मदद करते हैं। ये हिर्दय रोगों बवाशीर गले में खरास और पाचन विकारों के इलाज में लापकारी है। अगला है रसुनम रसुनम यानि लासुन की गाट और तेल को औसदी गुणों के लिए जाना जाता है। इसका इस्तेमाल परिसंचन प्रजनन तंत्रिका और पाचन तंच से संबंदित विकारों के इलाज में किया जाता है। और हाइपरटेंसन के इलाज में असरकारी होता है। रोज लहसुन की दोस से तीन कलिया खाने से हाई कुलेस्टराल से ग्रस्ट ब्यक्ति को लाब होता है। अगला है तील तील को पेश्ट, पुल्टिस, औस्दिय तेल या काड़े के रूप में तयार किया जाता है। ये पेश्टिस, एमेनोरिया और कब्ज जैसे अनेक रोगों के इलाज में उप्योगी है। तील के बीजों के अरक में कुलेस्टराल को कम करने की सकती होती है। ये हाईपरटेंसन के इलाज में मदद करता है। ये अलसर, फफोले और जलन की इस्तिती के लचनों से भी राहत देता है। अगला है योव। योव से सरीर को मजबूती और संतुलन मिलता है, ये सरीर के फैट और कफ को कम करने के साथ साथ अमा को भी हटाता है। ये आतों में कुलेस्टराल के और शोशन को रोक कर लीबर में मौजूद कुल कुलेस्टराल को कम करता है। इस जड़ी बूटी में मौझूद डायेट्री फाइबर यानि कार्भो हाइडरेट का एक प्रकार जिसमें सरीर के एंजाइम दोरपचाया नहीं जा जा सकता, ऐसे को अतिरिक्त कोलेस्टराल से हटा कर बलड पेशर को कम करता है। अगला है पुनर्वा, पुनर्वा प्रजनन, परिसंचरन, पाचन और तंत्रिका तंसे संबंधित रोगों के इलाज में असरकारी है। इसे जूस, अर्क, काड़े, पाउडर या पेश्ट के रूप में ले सकते हैं, ये भिसेश तोर पर हिरदे रोगों, नेत्र संबंधि रोगों, पुरानी सराब की लत्थ, टीवी और दम्मा की इलाज में उप्योगी है। पुनरवा सीरम कोलिस्टराल को भी कम करने में मदद करती है। यानि धमनियों में रुकावट के इलाज और बचाओ में कैसोर गोगोल उप्योगी है। अमा को हटाने के अलावा कैसोर गोगोल चयापचय को भी स्वस्त बनाए रखने में मदद करता है। अगले हैं त्रिफला त्रिफला अमलकी, विवितकी और हरितकी का मिश्रण है। ये खोन को साफ करता है और अन्टी ऑक्सिडेंट के रूप में खारे करता है। त्रिफला के नियमित सेवन से ब्लड सर्कुलेशन में सुधार और ब्लड कुलेस्टरान लेबल में कमी आती है।